यूपी पुलिस की तरह वडोधरा पुलिस ने भी यह रुक अपनाया है वडोधरा पुलिस ने भी एलान किया है कि सरकारी संपत्यों को जो नुकसान किया गया है उसकी फरपाई इसके लिए वरोधरा पले से जल्द ही कोट जाएगी उतरप्रदेश पुलिस के नक्षे कदम पर चलते हुए गुजरात की वरोधरा पुलिस ने भी अलान किया है प्रदेशन कारियों ने पुलिस की कई गाड़िया भी तोड़ दी अब वरोधरा पुलिस ने यूपी पुलिस की तर्च पर सरकारी संपत्ति के नुकसान की भरपाई का एलान किया है वरोधरा शहर के पुलिस कमिशनर अनुपांग सिंग गहलोथ ने कहा है कि 20 दिसंबर को पत्थरबाजी में वहानों को क्षटी पहुँशाई गई और इसका हिसाब भी लगा लिया गया है तकरीबन 40,000 रुपे की संपत्ति को नुकसान पहुँशाया गया है कमिशनर ने यह भी कहा कि पुलिस बहुत जल्द अदालत की शरण में जाएगी और हिंसा फैलाने वालों की संपत्य जब्त करने की इजाज़त मांगेगी उन्होंने कहा कि पुलिस सुप्रीम कोट के उस आदेश को संग्यान में ले रही है जिसमें सरकारी संपत्ति के नुकसान की भरपाई के निर्देश दिये गए है सुप्रिम कोट ने 2018 में कोडू नगलूर फुल्म सुसाइटी हिंसा मामले में सरकारी और निजी संपत्यों को नुकसान पहुंचाये जाने पर इसकी भरपाई के तरीके बताये थे पलिस कमिशनर गहलोत ने कहा है कि इस आदेश दे सुरत पलिस को नुकसान की भरपाई करने में मदद मिली है उन्होंने कहा कि वडोदरा पलिस भी हिंसा करने वालों की संपत्ती से भरपाई के लिए पहली बार कोट का रुख करने जा रही है